हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका ABCD sab kuch चैनल में। मेरा नाम है बशीर अहमद खान। दोस्तों आज ceiling Shower के मैटर में कुछ नया जानकारी लेकर आया हूं। शायद आप लोगों को ये चीज़ बहुत सारे भाई को पता नहीं है या फिर आइडिया नहीं है जो ceiling Shower पाइप कैसे फिटिंग होता है और क्या सिस्टम होता है, क्या क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है। तो इस वीडियो में पूरा बने रहिए, आप लोगों को एक नया आइडिया बताने वाला हूं। जैसे कि यहाँ देख लीजिए, मेरा जो पाइप है पहले से कम्प्लीटली अंदर फिटिंग हो चुका है। ओके, मतलब सॉल्यूशन से। अगर चाहे तो आप लूच रख सकते हो, नहीं तो आप फिटिंग भी कर सकते हो, लेकिन एक सिस्टम है, वो क्या है, जैसे कि यहाँ देख लीजिए, थोड़ा सा गंदा दिखेगा, क्या सिस्टम वो आप लोगों को दिखाऊंगा। पहले मैं क्या करूँगा, पाइप को कटिंग कर लूँगा। ओके,
पूरा सीलिंग का लेवल से या फिर एक दो एम एम तीन एम एम नीचे करके कटिंग कर लेना है। ओके, और आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, कम से कम पाँच लाख कंप्लीट जरूर जल्दी से जल्दी कर दीजिए। आप लोग सब्सक्राइब बहुत कम करते हो और लाइक भी बहुत कम करते हो। तो मैं यहाँ सीलिंग का लेवल से काट रहा हूँ, हल्का सा नीचे कर रहा हूँ ताकि सीलिंग स्क्रैच ना हो। ओके, उसके बाद बहुत सारा चीज़ है जो आप लोगों को इधर जानकारी देना ज़रूरी है और आप लोग भी खूबसूरत काम कर सकते हो ऐसे, क्योंकि थोड़ा गंदा दिख सकता है। जैसे कि ये है एम टी, आप डायरेक्टली जो पाइप है उसका आधा इंच का एम टी मार सकते हो, थ्रेड वाला आधा इंच रहेगा। बाकी ये जैसे कि थ्री फोर का है,
थ्री फोर बाई आधा इंच का मेरा एम टी है। लेकिन यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे मेरा ये जा नहीं रहा है, मतलब फोर सीलिंग जो कटिंग है वो बहुत छोटा है, एम टी नहीं जा रहा है। तो यहाँ मैं क्या करूँगा, फोर सीलिंग कटिंग करूँगा। किसी भी तरह से आपको वो होल थोड़ा सा बड़ा करना है। ओके, हाँ देख लीजिए, मैं बड़ा कर लेता हूँ पहले। और आप लोग ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए और यहाँ हमारा डिस्क्रिप्शन में जो है इंस्टाग्राम का लिंक है, वहाँ जाके फॉलो कीजिए, वहाँ मैसेज कीजिए कोई भी सवाल है तो प्लम्बिंग के मैटर में, वहाँ आप लोगों से कॉल में वॉइस में बातें कर सकता हूँ। और हमारा फेसबुक पेज का भी लिंक है प्लम्बिंग के मैटर में, तो वहाँ पे भी आप जाके फॉलो कीजिए, वहाँ पे फॉलोअर्स बहुत ही कम है, फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए। बाकी आप लोग वीडियो बने रहिए। जैसे कि ये जो है आप लोगों को एम्प्टी जाने के लिए आप लोगों को पहले क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा बड़ा होल कर देना पड़ेगा अगर छोटा रहता है तो। ओके, होल बड़ा कर लीजिए। जैसे कि यहाँ देख लीजिए मेरा कम्प्लीटली बड़ा हो चुका है। और पाँच लाख सब्सक्राइबर आप लोग प्लीज़ complete कर दीजिए जल्दी से जल्दी। ओके, दो महीना, तीन महीना, चार महीना, जितना जल्दी हो सके आप लोग कर दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, एम ए बेटी लगाना है, मतलब ब्रास एम टी जो आता है वो आपको सॉल्यूशन से लगाना है। ओके, जैसे कि ये सॉल्यूशन है सी पी वी सी, आपको एम टी में थोड़ा सा लगा लेना है अच्छे से, और अंदर तो आपका सॉल्यूशन का ये नहीं जा सकता, तो आपको क्या करना है, सिर्फ सामने मुंह पे लगा दीजिए और अच्छे से फिट कर दीजिए। ओके, तो अब मेरा फिटिंग हो चुका है। आप आप लोगों को एक चीज़ दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ देख लीजिए, मैं शावर ऐसे ही लूच लगा चुका हूँ, यहाँ पे आप देख लीजिए एम्प्टी दिख रहा है और काफ़ी गंदा दिख रहा है। यहीं पे एक सवाल है, मतलब आप लोगों को बताने वाला हूँ। सबसे पहले शावर जो है आप लोगों का सीलिंग जो होता है, लेकिन सीलिंग से एक इंच डेढ़ इंच छूट के रहना चाहिए। और अगर आपका ऐसे एम्प्टी गंदा दिखता है, ओके, सॉल्यूशन से मतलब आप लगाते हो, तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो बोतल ट्रैप आता है ये आपका एम्प्टी के अंदर आ जाता है, ठीक है। अगर नहीं आता है तो एम्प्टी का जो थोड़ा सा थ्रेड है वो घिसना पड़ेगा, जो मैं आप लोगों को बताऊँगा अभी। ये इसको आपको तीन इंच चार इंच थोड़ा सा काट लेना है, तीन इंच भी काट लीजिए। उसके बाद आप देख लीजिए इसका सिस्टम और कितना खूबसूरत दिख रहा है। जैसे कि वो U P V C C P V C colour दिख रहा है वहाँ फिटिंग, वो नहीं दिखेगा, स्टील कलर दिखेगा। ओके, तो सबसे पहले मैं इसे कटिंग कर लेता हूँ।
इसमें एम्प्टी लगा के रख दो।
कटिंग होने के बाद अगर आपके पास फाइल होता है तो जो कटिंग हुआ है उसे थोड़ा सा रफ रफ होता है तो आप लोग थोड़ा सा फाइल से घिस दीजिए ताकि उसमें फिनिशिंग आ जाए। आपका हाथ वाथ में लग जाता है तो कटने की चांसेस रहता है, बस यही चीज़ है और कुछ नहीं। उसके बाद इसे क्या करना है, आपको शावर को खोलना है। अब देख लीजिए कितना खूबसूरत दिखेगा, आप लोग खुद देख सकते हो। और वीडियो को लाइक करिएगा और सब्सक्राइब जरूर करिए। देख लीजिए यहाँ पे इतना कम्प्लीटली फिटिंग हो रहा है और इसके अंदर आपका पूरा इजीली जा रहा है। अगर ये नहीं जाता है तो आपको क्या करना है, ये जो आप एम्प्टी देख रहे हो ब्रास का, ये ब्रास का एम्प्टी में यहाँ पे थोड़ा सा टच करता है तो वहाँ पे आपको क्या करना है, घींच देना है फाइल में हल्का हल्का, जितना आपका ये आता है, तो बस आपका पाइप आ जाएगा।
उसके बाद क्या करना है, आपको जाली लगा देना है वाइसर देकर। ओके, यहाँ पे कुछ बता देता हूँ, जैसे कि यहाँ डायरेक्टली एम्प्टी में हो गया है। ओके, बहुत जगह में क्या होता है एफ टी लगाते हैं, फिर हेक्स निपल लगाते हैं, तो इस सब लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली एम्प्टी में आ जाएगा और पक्का फिटिंग हो जाएगा। और सीलिंग से आपका कम से कम डेढ़ इंच दो इंच छुट्टा रहना चाहिए, ताकि वो भी अच्छा दिखता है और मतलब मेंटेनेंस वेंटेनेंस करने के लिए, नहीं तो सीलिंग में पूरा चिपक जाएगा तो आपका एडजस्ट ही आप कर नहीं पाएंगे। अब देख लीजिए, आप ये मत समझ लीजिए आप शावर लगाने के बाद आप एडजस्ट नहीं कर पाएंगे, मतलब इस साइड उस साइड चाहिए तो सब कर पाएंगे। और काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, देख लीजिए, मतलब वो एम्प्टी नहीं दिख रहा है, गंदगी नहीं दिख रहा है, बिल्कुल स्टील कलर दिख रहा है। तो बस, और ऐसा शावर चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक करिए, उधर से भी आप परचेस कर सकते हैं। फिर मैं यही कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ, आप लोगों के पास किसी दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। और वीडियो को जरूर लाइक करिए और पाँच लाख सब्सक्राइब जल्दी से जल्दी ज़रूर complete करिए।